एलो स्टुनेंट्स, डेटा स्ट्रक्चर चे अपां कर रहे इसी लिंक लिस्ट, आज ते नेक्स लेक्चर चे आपा देखांगे, हाउ तु इंसर्ट ए नोड इन लिंक लिस्ट, कि अपनु एदे विच की होएगा, अपनु एक गिवन लिंक लिस्ट होएगी, जिद्धा अपनु इथे शो होएगी, एक लिंक लिस्ट है, जिदे विच चार नोड ने अपने को, ते ओधे इच डाटा है, 10, 20, 30 and 40, आपने ये नोड इनसर्ट करनी है, ओ इनसर्ट आ लग्ण तरिक्के ना कर सकते, आपनो बिग निंक चार बिंक लिंक लिंकर सकते, इन बेट्वीन टू नोड जार लिस्ट लेके चलाँगे, त. इस अवेखलर मिदा करना грead, फ्री स्टोरेज दा मतलब कि यह है अपने कोल डिफ्रेंट नोड्स होनगी या जिनना नुग आपा एथों दे इक नोड चकके एदे विच इंसर्ट करांगे फ्री लिस्ट ऑफ स्टोरेज है जिदे विचे कुछ नोड्स अल्डेडी पेंजाने जिडियां कि फ्री ने इनना दे विच कोई भी डाटा हजे नहीं है आप आप एदे विचे एक नोड लेके इस लिस्ट चे इंसर्ट करांगे एक यह अपने कोड़ फ्री स्टोरेज है जो की अवेल पॉइंट कर रही है अवेल की है वो लिस्ट दे फ्रस्ट नोड नोड करेगी जिदा स्टार्ट है स्टार्ट अगर अगर अद्रेस 500 है ता इट मिंज वो 500 अगर श्टार्ट दे विच फाइवंडड वेर्यू है ता फर्स्ट नोड दा अड्रेस की है 1000 तो अगर अपने को अवेल एदा नल वैल्यू है अगर अवेल दे विछ नल वैल्यू है इट मेंज अवेल की है एंप्टी तो अपने दे विछ कोई भी नोड इंसर्ट नहीं कर सकदे तो इट मेंज ओक एडी कंडिशन अगर अवेल वैल्यू नल है अपने को लेस्ट दे विछ कोई भी नोड नहीं है खाली नोड कोई भी नहीं है तो इट मेंज ओक केडी कंडिशन होएगी ओवर्फलो होएगी अगर नहीं है फिर अपकी करांगे अपने केडी केड़े बीचो इकल नोड चकांगे तो उनू यह इथे इंसर्ट करांगे तो नोड इथों केमे ल्मांगे अपा देखो एक औपा एक होर पोइंटर यूज करांगे यह निव तो आपा इथे एक वर्ड या कह सकते हैं कि विरियेबले यूज करांगे नियू पहला आपा की करांगे नियू इस इकल टू अवेल सो देखो एथे अगर अवेल दी वैल्ली वन थाउजंड है ता नियू दी वैल्ली किनी होजेगी 1000 यानके हुँँ नियू कीनू पॉइंट कर रहे है इस पर्टिकुलर नोड नूँ पॉइंट कर रहे है देन अवेल इस इकल टू लिंक अवेल नियू मतलू कि यह है कि अवेल दी वैल्ली वन थाउजंड है ता यह दे लिंक पार्ट च जो भी अड्रेस होएगा सो लिंक पार्ट चे थे किन्नी वैली होएगी 2000 सो इटमिंज एथे किन्नी वैलू है 2000 ओ 2000 किस चाजे army देविच यानकि हुन अवेल देविच किन्नी वेलिव आजेगी 2,000 तो अगर अवेल देविच 2,000 है ता हुने 2,000 किन्हों पॉइंट कर रहे है इस लोकेशन तो अवेल एथे आगे है यानकि हुन अपने को जड़ी फ्री स्टोरेज आओ सिर्फ एनिक रहेगी ते ये लिस्टा पाइथों दी हुन चक सक देया ते ये लिस्ट नोड है ओक इस चागी निउ देविच तो ये नू हुन अपा इंसर्ट करांगे एथे अपनी जो ओरिजिनल लिंक लिस्ट है जो की स्टार्ट द्वारा पॉइंट हो रही है आपके उत्थे हुने नू इंसर्ट करांगे वोदे लिए अल्गोरिदम देखने आपका आपके अपने लिंक लिस्ट देए फरस्ट नोड नू पॉयंट कर रही है इंफो ते लिंक कीने आपनो पता है इंफर्मेशन पाट देविच डाटा होनदा है तो Link पार्ट दे विच की होएगा Next Node दा Address होंदा है Awail की है Awail Points To The Free Storage人 One in Memory So Awayal की नूँ पाइट कररे है! Free Storage नूँ पाइट कर रहे है अगर Awail The Value Null है अपने कोई वी Free Storage नहीं है आप त्थी insert नहीं कर सकते Item ये Item दिविच fav value होएगी या कहा सकते है। data होएगा जो अपने insert करना है सो अपने start कर देया first condition अपने देख्या सी होनी कि first condition की check करनी है if avail is equal to null then की करना है write overflow and exit सो अपने उथे overflow print कर वालांगे तो अपने उथे insert नहीं कर सक दे so it means null दिनल अपने exit हो जाँगे so अगर यह condition नहीं है then अपने next step ते आजाँगे so set new is equal to avail so देखो एथे आपने एक example लेगे चाल देया avail एथे आपने कुछ addresses देवेने 4 nodes ने suppose अपने को free nodes ने एडिया 4 nodes ने first node दा address है 500 second दा address है 600 third दा 700 and then 800 so अगर avail दे विच 500 है it means यह नहीं point कर रहे है so अपने की करना है new is equal to avail so पहला new दी value किनी होगी 500 then avail is equal to link avail link avail यानकी यह वाली value एथे किनना है 600 क्योंकि यह नहीं point कर रहे है so यह 600 की दे विचाजेगा avail दे विचाजेगा so avail दी value हुन किनी होगी 600 it means हुन avail किनू point कर रहे है second node so यह नोड है जड़ी यह थोंदी free होगी है so यह नोड कीनू कौन पॉइंट कर रहे है इस नोड नू new so it means new दे विचाज अपने कोल की है particular node जिदा address किनना है 500 so यह free node है जो अपने इंसर्ट करनी है यह थे so अपने कोल जो original list है वो की है start start दे विचे देखो किनना है 100 so it means first ready node है वोदा address 100 है second node दा address अपने के चाले है 200 third address है 300 so यह 200 यह थे होगा 300 यह थे होगा क्योंकि यह इनू पॉइंट कर रहे है ते यह इनू पॉइंट कर रहे है ते इना दे इच डाटा की है 10, 20 and 30 so अपने अपने इंसर्ट करनी है new node जेड़ी आपने इथे free करवाई है so पहला की कर दे आपने इस जेड़ी new node दे विचे data एंटर कर लेने है data यह यह थे information part दे विच so information new is equal to item so यह सेम हो दे ही है जिदा पा पिछले लेचर जे देख्या सी कि आपा लेकदे सी info ptr so link ptr ते info ptr सेम हो दे ही हुने इथे कि यह info new new कीनू पॉइंट कर रहे है इस node नू क्योंकि new दे विच किनी value है 500 so इस त्रीक के नाल info at 500 is equal to item item कुछ भी अपने insert करना है suppose करो अपना 50 insert करना है so यह थे आगया 50 so info at 500 दे विच किनी value आगी 50 then link new link at 500 link at 500 दे विच किना address आजेगा जो start दे विच है so start दे विच किना है 100 so link दे विच किना आगया 100 then start is equal to new so start दे विच किनी value आजेगी जो new value है new value किनी है 500 so start दे विच value आगी 500 so यह थे start दे value किनी होगी 500 अगर start दे value 500 है it means start किनू point कर रहे है इस new node नू so इनू अपा इधां कर सक देया so यह जड़ी new node है 500 वो यह थे आगी so start यह 500 वाली new node आगी जी दे विच किनी value है 50 value है ते link पाट चे किना है 100 so अगर link पाट चे 100 है it means यह नू point कर रहे है ते start हुन यह नू point कर रहे है so start 500 वाली node then 100 वाली node then 200 and then 300 so इस त्रिक के नाल जड़ी यह node है starting दे विच इंसर्ट होगी simply अपने एथे pointer दी arrangement किती है कि पहला link new दे विच किनी value हागी start यान कि link किनू point कर रहे हुन एदा link first node नू point कर रहे है जो आपा इसों free कर भाइब है yeah okay yeah